दिग्रस में शुक्रवार की नमास के बाद मुस्लिम समाज बंधों की ओर से मुकमोर्चा निकला गया रामगीरी महराज द्वारा हजरत मुहमत पैगंबर पर किये अबदर वक्तवे के खिलाप तहसिलदार को ग्यापन सौप कर रामगीरी महराज पर कड़ी कारवाई की मांगी गई है पेशे दिग्रस वादा ता जुबैर खान की एक खास रिपोर्ट हाल ही में हजरत मुहमत सल्लेलाहो अलेव सल्लम के खिलाफ रामगीरी महराज ने अबदर टिपपनी कर मुस्लिम समाज की भावनाओं को ठेस पहुचाई है इसके बाद ना सिर्फ राज्य के बलकि देश भर के मुस्लिम समाज ने रास्तों पर उतरते हुए अपना रोश व्यक्त करना शुरू कर दिया है दिग्रस शेहर में भी 30 अगस्त को शेहर की जामा मस्दित से जुमा की नमाज के बाद मुक्त मोर्चा निकाल कर हजारों की तादाद में मोर्चे में शिर्कत करते हुए दिग्रस शेहर का मुस्लिम समाज तैसिल कार्याले पहुचा और यहां आकर रामगीरी महाराज के खिलाफ रोश परदर्शन किया गया देखिए यह देश सवीदान से चलता है इस देश में लोक्षा ही है यह देश खाइदे और कानों से चलता है हमारे कौम की बड़ी बड़नसीवी है जिस गुस्ता के रसूल रामगीरी महाराज ने रसूल की शान में गुस्ता की की हमारे इसलाम के शान में गुस्ता की की उस पर पुलिश टेशन में यह फायर रजिस्टर हुआ लेकिन हमारी अपनी कौम की बड़नसीवी है हमारे प्रदेश की बड़नसीवी है क्या सवीधान के उच्च पत पर बैटा हुआ हमारा प्रदेश का मुखिया उस आरूपी के पास जिसने रसूल की शान में गुस्ता की की जिसने धार्मिक टेंगेवान किया मुस्लमादों की धार्मिक बाउना को दुखाया उनसे मिलने जाता है जबकि वो अरूपी है उस पर पहले ही अफारद आकल हो चुकी थी निवेजन पेश किया गया उसके अंदर एक बात का और जिकर करना चाहूँगा कि हुकूमत हिंद से कि भई वो रामगिरी महाराज को जल अजल गिरफ्तार करें और कैफरे किरदार तक पहुँचाए और साथ ही इस दोरान ना सिर्फ मुस्लिम समाज के नेताओं बलकि मुस्लिम समाज के धर्मगरूओं ने भी राज्य सरकार की मुस्लिम समाज के प्रती नीतियों के खिलाफ अपना रोश्वेक्त करते हुए रामगेरी महराज को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की मांग उठाई है है जो रसुल आजम को बुरा बोलेगा हम उसके खिलाब खड़े हो जाएंगे और मैं खाथ हिंदुस्तान के वजीर आजम यहां की हुकूमत से कहना चाहता हूं कि ऐसे लोगों पर लगाम लगाएं यह बड़े-बड़ी गाड़ियों के खुणने वाले यह यह रोज गाड़िया खड़ने वाले यूँ नहीं है इनका से तो पुदाई की कसम स्यासी पहलू यह होता है कि यह वसुल आजम को बुरा बोलते हैं पुरान को छुटलाते हैं और फिर अपना उरूज हासिल करते हैं और मैं हकीकत में एक बात कहूंगा कि तुम मिटा है ना मिटेंगा कभी चर्चा तेरा जबके तुझ को बढ़ा है अनला तेरा निट गए निट ते हैं मिट जाएंगे एक रोज तुम मिटा है ना मिटेंगा कभी चर्चा तेरा ऐसा एक फसादी निजाम काईँ होगे हिंदूस्तान के अंदर कि बच्चे बच्चे के जबान पर जहर और हिंदू और मुस्लिम मैं हुकूमत को यह बताना चाहता हूँ कि इस मुल्क के अंदर आमनों अमान अगर काइम करना चाहते है तो यह रंगा रंगी तहजीद को बाकी रखना होगा कि इसी के अंदर है ये तिरंगे के तीन रंग और एक दूसरे के तहवार में हादरी और मुसल्मान हिंदू भाईों का रिस्पेक्ट दे, हिंदू भाई मुसल्मानों का रिस्पेक्ट दे अगर ये निजाम काइम रहा तो ये मुल्क काइम है सकता है वरना मेरे बुजर्गों वो दिन दूर नहीं है कि पिर से जैसे अंग्रेजों की गुलामी से छुडाया गया था ये मुल्क दोबारा गुलामी की तरफ जाएगा इस मुल्क के अंदर क्या क्या हकाबिरीन की कुर्बानिया रही है कैसी कुर्बानिया से सिमिल को परसीचा गया है इसलिए हम मौजूदा हुकूमत को ये हमारी तरफ से पैगाम देना चाहते है कि वो हमारी बात को समखले सारे हिंदुस्तान के अंदर और पर्टिकुलर पूरे महाराष्ट के अंदर जो है इसका इहतेजाज किया जा रहा है और बड़े प्रेवाने पर किया जा रहा है क्यों कि हाकाय मदनी की शान में गुस्ता की हुई गौर तलब है 21 मुकमोर्चे के दोरान पुलिस का दलबल भी बड़ी संख्या में तैनात रहा इस दोरान तैसिल कार्यालाय पहुचकर उपुलिभागिय पुलिस अधिकारी रजनीकांत चिलुमुला की उपस्तिती में तैसिल दार डॉक्टर अर्जुन पावराओ को मुस्लिम समाज की ओर से ग्यापन सौपा गया गौर तलब है कि वीते कई सालों से किसी ना किसी बहाने मुस्लिम समाज की भावनाओं को ठेस पहुचाने की हरकते जारी है कुछ असामाजिक ततो दोरा निरंतर रूप से ये हरकते की जाती रही है जब भी देश में या राज्य में चुनाओ तता सियासी गतीवी दिया तेज होती है तब तब मुस्लिम समाज की भावनाओं को आहत करने का काम शुरू कर दिया जाता है ताकि इसका राजनितिक लाफ उठाया जा सके अपने राजनितिक सौर्थ के लिए मुस्लिम समाज की भावनाओं को ठेस पहुचाने वाले लोग देश के हिंदू-मुस्लिम एकता को खत्म करने की कोशिशे कर रहे है और देश को बरबात करने पर तुले है बहराल जरूरी है कि केंदर और राज्य सरकार को निश्पक्ट्ष होकर नयाय पुरुवक पहल कर समाज में शांती स्थापित करने की दिशा में सख्रिय होकर रामगीरी महराज जैसे असामाजिक तत्वों पर कड़ी कारवाई करना समय की मांग जरूरी है ताकि देश भर के गाव कस्बो और शेहर के सभी समाज के लोगों के बीच सामाजिक सत्भावना बरकरार रह सके इंडीसियन न्यूज के लिए दिग्रसे जुबैर खान की रिपोर्ट